नमः। आज हम देख रहे हैं वक्रोक्ति अलंकार। वक्रोक्ति अलंकार, अलंकारों को हम पढ़ ही चुके हैं कि अलंकार क्या होते हैं। अलंकार वो होते हैं जो काव्य की जो आत्मा है, जो रस है, शब्द और अर्थ के द्वारा उसकी शोभा को बढ़ाते हैं। अलंकार आभूषणों की तरह ही कार्य करते हैं। और फिर उनकी कैटेगरी हमने देखी थी, उसका विभाजन शब्दालंकार, अर्थालंकार और उभय अलंकार। ये वक्रोक्ति जो है वो शब्दालंकार है। अब वक्रोक्ति अलंकार शब्द से ही पता चल रहा है कि ये कैसा होगा। वक्र उक्ति, वक्र होता है टेढ़ा, उक्ति होता है कहना। कोई भी बात जो टेढ़े तरीके से कह दी जाए या टेढ़े तरीके से समझ ली जाए वो वक्रोक्ति है। आइए इसकी परिभाषा देखते हैं। यदुक्तम अन्यथा वाक्यम अन्यथा अन्येन योज्यते श्लेषेण काक्वा वा ज्ञेया सा वक्रोक्तिस्तथा द्विधा। क्या कह रहा है ये? यद उक्तम अन्यथा, उक्तम जो कही गई है, अन्यथा अन्य प्रकार से, यानी कि जो वक्ता है, कहने वाला है, उसने बात को अन्य प्रकार से कहा है। वाक्यम किसी भी वाक्य को अन्य प्रकार से कहा, अन्यथा अन्येन योजते, अन्येन दूसरे के द्वारा, अन्यथा अलग ही तरीके से योजते, उसको जोड़ लिया गया है। अब वक्ता जो बात कर रहा है वो किसी और तरीके से कर रहा है, किसी और अर्थ को लेकर, भाव को लेकर कर रहा है, लेकिन सुनने वाले श्रोता ने उसको किसी और अंदाज में सुन लिया है। श्लेषेण काक्वा वा, और कैसे होता है वो, किसके द्वारा वक्रोक्ति होती है? या तो श्लेष के द्वारा होती है या काकु के द्वारा होता है। श्लेष क्या होता है? श्लेष होता है जहां पे एक शब्द होता है उसके अर्थ अलग-अलग निकल जाते हैं, या तो उसके माध्यम से कि जो बोला जा रहा है शब्द वो एक ही है लेकिन उसके अर्थ अलग-अलग हो रहे हैं, एक तो वो वक्रोक्ति होगी। और दूसरा होता है काकु, काकवा, काकु के द्वारा। काकु क्या होता है? काकु होता है हमारा ध्वनि जो हम निकालते हैं उसमें परिवर्तन आ जाना। कोई बात कह रहे हैं एक साधारण ध्वनि से कह रहे हैं और एक उस ध्वनि को थोड़ा सा परिवर्तित रूप कर दें, वही अर्थ में अंतर आ जाता है। हम सब इन उदाहरणों से समझेंगे ये क्या है। श्लेषेण काक्वा वा ज्ञेया, ऐसे जानने योग्य है क्या? सा वक्रोक्ति ही, वह वक्रोक्ति तथा द्विधा, वो दो प्रकार की है। दो प्रकार की ये हो गई है श्लेषेण और काकवा, यानी कि श्लेष वक्रोक्ति और काकु वक्रोक्ति। ऐसे ये दो प्रकार की वक्रोक्ति है। जैसे बात यदि श्रृंगार रस में हो रही है और कोई अर्थ उसका दूसरा सुनने वाला वीर रस में ले जाए, अब कहने वाला उस बात को श्रृंगार परक कह रहा है लेकिन सुनने वाला उसको वीर परक भाव से सुन रहा है, तो अर्थों में बड़ा परिवर्तन आ जाता है। हम सबसे पहला उदाहरण कर रहे हैं श्लेष वक्रोक्ति का। श्लेष क्या होता है? अभी हमने पढ़ा श्लेष होता है जहां पर एक शब्द के अनेक अर्थ निकल जाते हैं और भिन्न भिन्न अर्थ निकलते हैं। अब श्लेष का ये पहला उदाहरण है। ये क्या है? अब श्लेष में भी आगे दो पार्ट हो जाते हैं। एक होता है सभंग, जिसमें सभंग क्या होगा? भंग आ जाना, यानी कि किसी भी पद का हम भंग कर दे, इसको सभंग भी कहते हैं।
यानी कि पद भंग हो जाना, इसको पद भंग भी कहते हैं। सभंग का भंग के सहित, यानी कि कोई भी उदाहरण जब हम करेंगे, कोई भी शब्द ऐसा होगा जिसका एक अर्थ तो पूरे शब्द के साथ निकलेगा, एक शब्द के टुकड़े होने पर निकलेगा, यानी कि उस पद को भंग कर दिया जाएगा, उसके टुकड़े कर दिए जाएंगे, तब वो अलग अर्थ देगा, तो वो क्या होता है, सभंग या पदभंग श्लेष। अब देखते हैं ये उदाहरण क्या कहता है। नारीणाम अनुकूलम आचरसि चेत जानासि कश्चेतनो वामानां प्रियम आदधाति हितकृन्नैव अबलानां भवान् युक्तं हि हितकर्तनं ननु बल अभाव प्रसिद्ध आत्मनः सामर्थ्यम भवतः पुरंदरम मतच्छेदं विधातुं कुतः। ये उदाहरण लिया गया है। अब यहाँ पर एक बोलने वाला है और दूसरा उसको सुन रहा है और उसके बाद वो बोल रहा है, क्योंकि ऐसा नहीं होता कि एक बोलता ही जा रहा है दूसरा उसका अर्थ ले रहा है। अगर उसने अर्थ अन्य ले भी लिया तो हमें कैसे पता चलेगा, इसलिए पहला एक बात बोल रहा है, उसको सुन के दूसरा उसका अन्य अर्थ लगाता है, फिर वो अपनी बात कहता है, फिर पहला जो है वो अपने अर्थ के अकॉर्डिंग उसके अर्थ को लेता है। इस उदाहरण को देख लेते हैं कि क्या हो रहा है यहाँ पे। पहला व्यक्ति जो है वो क्या कहता है, नारीणाम अनुकूलम आचरसी, वो सामने वाले को कह रहा है, एक व्यक्ति दूसरे को कह रहा है नारीणाम, नारियों के अनुकूलम अनुकूल आचरसी, आचरण करते हो, चेत जानासी, बुद्धिमान जान लगते हो। पहला वाला व्यक्ति क्या कह रहा है, नारी के लिए कह रहा है, नारी विशेष के लिए, कि नारियों के अनुकूल जो आचरण करता है वो बुद्धिमान होता है। तो सामने वाले को कह रहा है कि नारियों के अनुकूल आचरण करते हो तो बुद्धिमान हो। अब सामने वाला क्या सब क्या कहता है, आप कह रहे हैं कह चेतन, कौन चेतन, कौन बुद्धिमान, क्यों कह रहा है वो, क्योंकि बोलने वाले ने बोला था नारी नाम, नारियों के अनुकूल, नारी नाम अनुकूल आचर आचरसी, नारियों के अनुकूल आचरण करते हो। उसने नारी बोला था, स्त्री विशेष बोला था, लेकिन जब दूसरा व्यक्ति उसने क्या सुना, क्या समझा, न अरिणाम, आरी कहते हैं शत्रुओं को, वो शत्रुओं का अर्थ लेता है न अरिणाम, शत्रुओं के अनुकूल नहीं आचरण जो करता, न अरिणाम अनुकूलम आचरसी, जो शत्रुओं के अनुकूल आचरण नहीं करता वह बुद्धिमान है। नारी नाम पहले वाले ने कहा स्त्री, जो स्त्री के अनुकूल आचरण करता है वो बुद्धिमान है। दूसरे वाले ने क्या समझा, ये नारी नाम जो शब्द बोल रहा है न अरिणाम है, जो शत्रुओं के अनुरूप आचरण नहीं करता वह बुद्धिमान है। अब अर्थ जो लग रहे हैं वो दोनों ही अर्थ बढ़िया लग रहे हैं, लेकिन बोलने वाले का और सुनने वाले का यहाँ पर भाव अलग अलग हो जाता है। अब सुनने वाले ने सुना कि शत्रुओं के अनुकूल जो आचरण नहीं करता वो बुद्धिमान है, ठीक है। कह चेतन, कौन चेतन, कौन बुद्धिमान। अब दूसरा बोल रहा है ये बात, वामानाम प्रियम आदति, कह चेतन, कौन चेतन, कौन बुद्धिमान। वामानाम का अर्थ अब दूसरा, क्योंकि उसने अर्थ क्या लिया था, शत्रु विशेष लिया था, इसलिए वो कह रहा है कि कौन बुद्धिमान वामानाम प्रियम आदति, शत्रुओं का, विरोधियों का प्रिय करना चाहेगा, उनका प्रिय चाहेगा, क्योंकि वो अर्थ तो न अरिणाम ले रहा है ना, इसलिए वो वैसा ही उत्तर दे रहा है कि कौन ऐसा बुद्धिमान होगा जो शत्रुओं का प्रिय चाहेगा।
अब पहला वाला जब ये बात सुनता है वामानाम, तो वो तो नारी के लिए बात कर रहा है, तो वो इसका अर्थ क्या लेगा कि नारी के लिए कह रहा है अभी कौन ऐसा बुद्धिमान होगा जो नारी के अनुकूल चलना चाहेगा, उसका प्रिय चाहेगा। अब फिर वो अपनी बात कहता है, उसी का जवाब देता है, क्योंकि उसको क्या समझ में आया कि कौन ऐसा है जो नारी का प्रिय चाहेगा। अब वो क्या कहता है, हित कृत न एव अबलानाम भवान, क्या आप अबला नाम, अबला नाम स्त्री विशेष के लिए आता है कि क्या आप अबलाओं के हितकृत न, हितकारी नहीं है, उसका हित करने वाले नहीं है, क्योंकि उसने वामा नाम का अर्थ क्या लिया है, नारी लिया है, क्योंकि उसने बात अपनी नारी से शुरू की थी, इसलिए वो कह रहा है, पहले वाला कह रहा है कि क्या आप नारियों के हितकारी नहीं है, अबलाओं के हितकारी नहीं है। पहले वाले ने ये बात कह दी। लेकिन अब जो दूसरे वाला है, दूसरे वाला जिसने न अरिणाम अर्थ लिया था, शत्रु अर्थ लिया था, अब वो अबला नाम, अबला स्त्री विशेष के लिए नहीं ले रहा, वो इसका पद भंग करके क्या लेता है, अबला नाम, यानी कि जिसका बल नहीं है, अर्थात जो निर्बल है, वो ये अर्थ ले लेता है कि निर्बल के लिए कह रहा है कि क्या आप निर्बल के हितकारी नहीं हो, तो वो ये क्या कहता है, युक्तम किम हितकर्तनम ननु बल अभाव प्रसिद्ध आत्मन, कि युक्त है किम, क्या युक्त है, क्या उचित है, क्या हितकर्तनम, हित का नाश करना। क्योंकि वो जब ये पूछता है ना कि क्या आप अबलाओं के हितकारी नहीं है, तो वो हितकृत का अर्थ क्या लेता है, अबला का अर्थ तो वो अबल लेता है, निर्बल लेता है, और हितकृत का अर्थ हितकारी नहीं लेता, हित को विघात करने वाला, नाश करने वाला लेता है। तो वो क्या कहता है, ये सोचता है कि ये मेरे को ये कह रहा है कि क्या मैं निर्बलों का हित के विनाश करने वाला हूँ, तो वो कहता है कि क्या हितकर्तन, हित का नाश करना किम युक्तम, क्या उचित है, और वो भी किसका, बल अभाव प्रसिद्ध आत्मना, जिसमें बल का अभाव हो, जो निर्बल हो। और प्रसिद्ध किसके लिए आया है कि अबलाओं को कह, कहा जाता है, तो क्या जिनका बल का अभाव है, जो प्रसिद्ध बात है, क्या उनका हित का नाश करना क्या युक्त है? अब बोलने वाले ने बोला, समझने वाले ने क्या समझा इसको, बल अभाव, बल एक असुर हुए हैं और उनका अभाव करने वाला, यानी कि उनका विनाश करने वाला, उनको मारने वाला, उनका अभाव करने वाला इंद्र हुए हैं। तो इंद्र के लिए ऐसा प्रसिद्ध है कि बल को, बल नामक जो असुर था उसको इंद्र ने मारा, तो ये बात प्रसिद्ध है। दूसरे ने इसका अर्थ ये ले लिया कि इंद्र के लिए कह रहा है क्या इंद्र का जो हित, हित है उसका नाश करना क्या उचित है। पहले वाले ने तो अबला लिया था, जो निर्बल है वो लिया था, लेकिन दूसरा वाला क्या ले रहा है उसका अर्थ, वो इंद्र के अर्थ में चला गया कि क्या उसका युक्त है। तो अब पहले वाला क्या सोच रहा है, जिसने ये बात सुनी, जिसने ये बात समझी कि क्या इंद्र का हित का नाश करना क्या उचित है। अब उसने जब ये अर्थ सोचा तो वो क्या कहता है, सामर्थ्यम भवतः पुरंदर मतछेदम विधातुम कुतः, कि तुम्हारे अंदर, पुरेंद्र इंद्र को कह रहे हैं कि क्या तुम्हारे अंदर इतना सामर्थ्य कहाँ है कि जब तुम उसका हित का विनाश कर दो। अब यहाँ देखिए कि बात जो हो रही है वो कहने वाला अपने अर्थ में कह रहा है, सुनने वाले ने दूसरा अर्थ लिया, उसके अकॉर्डिंग अपनी बात बढ़ा रहा है, फिर पहले वाला उस अर्थ को नहीं ले रहा। तो ये सब क्या है, ये वक्रोक्ति है कि बातें कितनी हो गई, वही शब्द है लेकिन उनके फिर वो अर्थ बदल बदल के इतनी बातें हो रही हैं। अब यहाँ पे जो बात हो रही है सभंग श्लेष की, श्लेष तो इसलिए है क्योंकि एक शब्द के अर्थ भिन्न भिन्न हो रहे हैं, और फिर ये सभंग की बात कर रहे हैं, पदभंग की बात कर रहे हैं कि इसमें पदों का भंग हो रहा है। कैसे हो रहा है, जैसे ये है नारीणाम, पहले वाले ने नारी नाम कहा था स्त्री विशेष के लिए, दूसरे वाले ने इसको न अरिणाम समझा और इसके अकॉर्डिंग वो अपनी बातें कर रहा है। फिर उसके बाद में जो ये अबला नाम शब्द था, यहाँ पर भी बोलने वाले ने इसको अबला नाम कहा और सुनने वाले ने क्या सुना, अबला नाम। यहाँ पर भी पद भंग हो गया है, जिसमें बल नहीं है वो अर्थ हो गया। तो ये विशेष जो है दो शब्द, यहाँ पर पद भंग होता है। अब यहाँ पर जो ये शब्द है वामानाम, अर्थ तो यहाँ पर भी अलग अलग निकला है। वामानाम स्त्री के लिए भी, शत्रु के लिए भी, हितकृत का अर्थ हित करने वाला भी निकला है और हित का विघात करने वाला भी निकला है। लेकिन अब ये शब्द है बल अभाव, यहाँ पर बल का अभाव निर्बल व्यक्ति के लिए भी है और बल अभाव इंद्र के लिए भी, कि जिसने बल का अभाव कर दिया ऐसा। लेकिन यहाँ पर इसमें, इसमें और इसमें, इन तीन में पदभंग नहीं है। लेकिन ये पूरा श्लोक जो है वो पदभंग श्लेष में काउंट होता है। क्यों होता है? क्योंकि वो विशेष इसके कारण, नारी नाम और अबला नाम, इसके कारण इसको वही मान लिया जाता है। तो ये जो उदाहरण था वो है हमारा श्लेष सभंग या पदभंग वक्रोक्ति का। अब हम आगे देखते हैं। अब देखते हैं हम अभंग श्लेष। अभी हम जो पढ़ रहे थे वो था पदभंग श्लेष, जहां पर पद का भंग किया जा रहा था। अब है अभंग, जहां पर पद का भंग नहीं होगा, पद को अलग नहीं किया जाएगा, लेकिन एक ही शब्द का अर्थ अलग हो जाएगा। इसका उदाहरण है अहो केन केनेदृशी बुद्धिर्दारुणा तव निर्मिता त्रिगुणा श्रूयते बुद्धिर्न तो दारुमयी कवचित। अब इस उदाहरण में क्या कह रहे हैं कि बोलने वाला व्यक्ति जो बोल रहा है वो बुद्धि के विषय में बोल रहा है, बुद्धि को कठोर मान के बोल रहा है, लेकिन सुनने वाला क्या सोचता है, जो दारुण शब्द आया उसका अर्थ भिन्न ले लेता है। देखते हैं हम क्या कह रहे हैं, अहो केन ईदृशी बुद्धि ही दारुणा तव निर्मिता। केन, अहो अरे, केन किसके द्वारा, ईदृशी दारुणा बुद्धि, इस प्रकार की तुम्हारी दारुण शब्द के लिए क्या कहा उन्होंने, दारुण शब्द है ये और बुद्धि के साथ आया है, बुद्धि का विशेषण है तो क्या हो गया, स्त्रीलिंग में चला गया, इसलिए दारुणा। दारुण शब्द से स्त्रीलिंग बना है दारुणा, कि दारुण होता है कठोर, कि किसके द्वारा तवा ईदृशी दारुणा बुद्धि, कठोर बुद्धि निर्मिता, बनाई गई है, निर्मित की गई है। बोलने वाले का क्या मतलब है, वो बुद्धि का विशेषण क्या कह रहा है, दारुण कह रहा है, कठोर। केन किसके द्वारा, ईदृशी इस प्रकार की, तवा दारुणा बुद्धि निर्मिता, कि तुम्हारी कठोर बुद्धि बनाई गई है। बोलने वाले वक्ता ने ये बात कही, लेकिन सुनने वाले ने क्या सुना इसी वाक्य को, अहो केन दारुणा, किस दारू के द्वारा, दारुण जो शब्द ये है इसने केन के साथ इसको जोड़ा, केन दारुणा, दारू शब्द है, केन तृतीया विभक्ति है तो दारू की तृतीया विभक्ति आ गई। अब ये क्या है, तृतीया विभक्ति में दारू शब्द आता है लकड़ी के लिए, काष्ठ के लिए। केन दारुणा, किस दारू के द्वारा, किसके उस साधन रूप में प्रयोग हो रहा है कि किस काष्ठ से ईदृशी बुद्धि, तब ईदृशी बुद्धि निर्मिता, तुम्हारी इस प्रकार की बुद्धि निर्मित की गई है, बनाई गई है। बोलने वाले ने क्या बोला था, केन, किसके द्वारा तुम्हारी कठोर बुद्धि बनाई गई है। लेकिन सुनने वाले ने क्या सुना, केन दारुणा। अब ये जो दारुणा शब्द है इसका उसने क्या अर्थ लिया, केन के साथ जोड़ दिया। दारू शब्द से उसने तृतीय विभक्ति ली कि किस काष्ठ के द्वारा, किस लकड़ी के द्वारा तुम्हारी बुद्धि ये बनाई गई है। ये हो गया वक्रोक्ति। अब श्लेष भी है क्योंकि एक ही अर्थ के दारुण शब्द ही तो है, इसी का अर्थ अलग अलग लिया जा रहा है। बोलने वाले ने दारुण शब्द बोला था कठोर के लिए, सुनने वाले ने दारुणा शब्द को दारू की तृतीय विभक्ति कर दिया कि दारू के, के से, यानी कि लकड़ी से, काष्ठ से। और अभंग क्यों है, यहाँ पे पद भंग नहीं हुआ है। ये जो पद है दारुणा, ये ऐसे का ऐसा ही रहा है, बस बोलने वाले का और सुनने वाले का अर्थ परिवर्तन हुआ है। आगे कह रहा है, क्यों कह रहा है, त्रिगुणा श्रूयते बुद्धि ही, बुद्धि को तीन गुणों वाली तो सुना था, क्योंकि जहां हम दर्शन की बात करते हैं वहां पे सत्व रजस तमस ये वाले गुण तो आते हैं कि त्रिगुणा श्रूयते बुद्धि, बुद्धि तीन गुणों वाली होती है, ये तो सुना था। न तो दारूमयी क्वचित, कभी दारूमयी तो नहीं सुना कि काष्ठ की बनी हूं, ऐसा तो नहीं सुना। क्यों नहीं, क्यों कह रहा है ये दूसरी बात, पहले वाले ने ये बात बोली है ना कि तुम्हारी जो ये बुद्धि है ये किसके द्वारा बनाई गई है, ऐसी कठोर बुद्धि किसके द्वारा बनाई गई है। अब सुनने वाले ने क्या सुना कि किस लकड़ी के द्वारा तुम्हारी बुद्धि बनाई गई है, उसने ये अर्थ लिया और वो कहता है कि तीन गुणों की बुद्धि तो सुनी थी, तीन गुणों वाली, लेकिन ये काष्ठ से बनती है ऐसा तो कभी नहीं सुना। तो यहाँ पे क्या है, श्लेष अलंकार है।
वक्रोक्ति का भेद है ये श्लेष। दारुण शब्द से एक अर्थ आ रहा है कठोर, दूसरा अर्थ आ रहा है काष्ठ के द्वारा। और ये अभंग है क्योंकि इसमें पद का भंग नहीं हुआ, दारुण शब्द, दारुणा शब्द दारुणा ही रहा है, उसी से अर्थ में परिवर्तन आ गया है। ये उदाहरण था हमारा अभंग श्लेष वक्रोक्ति का, और इससे पहले जो उदाहरण किया था वो सभंग या पदभंग श्लेष वक्रोक्ति का था। अब आगे है जो दूसरा इसका भेद है वक्रोक्ति का, वो है काकु वक्रोक्ति। अब काकु वक्रोक्ति क्या होती है, जहां पर जो कंठ की ध्वनि होती है वो भिन्न हो जाती है। भिन्न कंठ ध्वनि ही धीरई, जो धीर लोग है, बुद्धिमान लोग है, वो क्या कहते हैं, जब कंठ ध्वनि जो भिन्न हो जाती है उसी को काकुहु इति अभिधीयते। जहां पर कंठ की ध्वनि में परिवर्तन आ जाए उसको धीर पुरुष, बुद्धिमान लोग उसको काकू के नाम से कहते हैं। इसका उदाहरण देखते हैं। काकू में अर्थात बोलने वाले ने अपने सहज तरीके से एक बात कही, लेकिन सुनने वाले ने उसी तरीके को, उस शब्द विशेष की ध्वनि को परिवर्तन कर दिया। शब्द भी वही रहेगा, अर्थ भी वही रहेगा, लेकिन ध्वनि में चेंज आ जाएगा। उससे वो जो मेन शब्द है उसके अर्थ में, उसके भाव में परिवर्तन सा महसूस होगा। देखते हैं उदाहरण से। गुरुजन परतंत्रतया दूरतरम देशम उद्यतो गंतुम अलिकुल कोकिल ललिते नैष्यति सखी सुरभि समय असौ। अब दो सखी है, एक नायिका है, एक उसकी सखी है, हो गई तो दोनों ही सखी। अब जो नायिका है उसका जो प्रियतम है वो दूर देशों को गया हुआ है, दूर देशों को जाने में उद्यत है। अब वो गया हुआ है, उसका इंतजार कर रही है। और जो यहाँ पे उदाहरण दिया गया है अलीकुल कोकिल ललिते या सुरभि समय असौ, जो ये समय है वो कैसा है, सुरभि का समय अर्थात वसंत ऋतु है। वसंत ऋतु जब भी आती है तो फूल इत्यादि बहुत खिल जाते हैं, मौसम बड़ा सुहावना होता है। अब ऐसे में क्या होता है, जो प्रिय प्रियतमा होते हैं आपस में उनके मिलने का आनंद अलग होता है, मिलने की इच्छा होती है। तो क्योंकि कोई भी चीज़ हो, जैसा माहौल होता है उसका असर तो पड़ता ही पड़ता है। अब यहाँ पे जो नायिका है वो अपनी सखी को क्या कह रही है कि जो उसका प्रियतम है वो दूर चला गया है, तो अब उसको ये इस बात का दुख है कि वो नहीं आएगा इस समय में जब मैं उससे मिलना चाह रही हूँ, और हो सकता है वो भी चाहता हो लेकिन वो नहीं आएगा, वो मेरी चिंता नहीं करता, वो ऐसा अपना दुख व्यक्त कर रही है। लेकिन जैसे वो शब्द है नैष्यति, वो जिस अंदाज में बोलती है उसकी सखी उसी शब्द को एक अलग अंदाज में कहती है। जैसे गुरुजन परतंत्रतया, गुरुजनों के अधीन होने से, गुरुजन गुरुजन अर्थात जो अपने से बड़े हैं, माता पिता भी हो सकते हैं, गुरु भी हो सकते हैं, उनके आदेश से, उनके अधीन होने से दूरतरम देशम गंतुम उद्यतः, कि दूर देशों में जाने का, जाने के लिए उद्यत हुआ। अब वो सखी जो नायिका है वो अपनी सखी से कह रही है कि अपने प्रियतम के लिए वो कैसा है कि वो बड़े जन जो है, माता पिता या गुरुजन है, उनकी आज्ञा से, उनके अधीन होने के कारण, अपनी मर्जी से नहीं गया वो, उनके अधीन होने के कारण दूर देशों में जा गया है। अलीकुल कोकिल ललितई, अलीकुल, अली होता भंवरा, कुल समूह या उनका कुल पूरा, यानी कि भ्रमर का कुल, कोकिल ललिते, और जो कोयले हैं वो जो गुंजार कर रही है। सुरभि समय असु, और ये सुरभि का समय है, ये वसंत का समय, वसंत का समय है, वहाँ पे भ्रमरों का समूह आया हुआ है, कोकिलें बोल रही हैं, ऐसा माहौल मौसम ऐसा बना हुआ है। वहाँ पे अपनी सखी कह रही है, सखी हे सखी नैष्यति नहीं आएगा। वो क्या वो क्या सोच रही है कि वो मेरी चिंता तो करता ही नहीं है, अपने प्रियजन अपने बड़े जनों की आज्ञा के अनुसार वो चला गया है, मेरी उसको बिल्कुल चिंता नहीं है, वो नहीं आएगा। वो ऐसा ऐसा अपने आप ही सोच रही है, क्योंकि होता भी ऐसा ही है कि जब यदि विरह की अवस्था है तो हम अपने अकॉर्डिंग अपनी बातों को सेट करते हैं, या कभी लाइफ में भी हमने देखा हो कोई थोड़ा सा भी नकारात्मक विचार हमारे मन में आ जाए, कोई जीवन में ऐसी छोटी सी घटना भी हो जाए, तो हमें सब कुछ ऐसा ही नेगेटिव नेगेटिव ही दिखाई देने लग जाता है, हमारी निगाह बस नकारात्मकता को ही अपनी ओर आकर्षित करने लग जाती है। तो वैसा ही ऐसा ये सखी सोच रही है, लेकिन उसने क्या बोला, नैष्यति नहीं आएगा, न ऐश्यति वो नहीं आएगा। लेकिन जो सखी है उसकी, जो इस बात को सुन रही है, वो इसी बात को रिपीट करती है सुन के। जो बोलने वाली नायिका है वो साधारण बात कह रही है कि वो नहीं आएगा भी, वो अपने बड़े जनों की आज्ञा के कारण वहां गया हुआ है। लेकिन अब देखिए उसकी सखी उस बात को सुनती है और क्या कहती है, न ऐश्यति। उसने बोला न ऐश्यति, लेकिन उसने क्या किया, सखी ने इस ऐश्यति शब्द जो जैसे वो कह रही थी ना नहीं आएगा, उसने साधारण कहा कि नहीं आएगा क्योंकि उसको ऐसा महसूस हो रहा है, लेकिन उसकी सखी क्या कहती है, नहीं आएगा। अब इस बात में क्या हुआ कि बात क्या थी, नहीं आएगा, ये बात ही तो कह रही है नायिका। अब उसकी सखी क्या कह रही है, जो आएगा शब्द है इसको वो बड़ा कर रही है, यहाँ पे ध्वनि परिवर्तन हो जाता है, नहीं आएगा अर्थात वो अवश्य आएगा। देखिए केवल एक ध्वनि के परिवर्तन से नैष्यति जब कहा जा रहा है नहीं आएगा, अर्थ दोनों का ही वही हो रहा है, नहीं आएगा तो नहीं आएगा, लेकिन ध्वनि परिवर्तन होने के कारण अब वो भाव भी चला गया। वो नायिका तो सोच रही है कि नहीं आएगा, लेकिन जो सखी है वो क्या कह रही है उसकी, ऐसा थोड़ी ना होता है कि नहीं आएगा तो आएगा, नैष्यति नहीं आएगा अर्थात वो अवश्य आएगा। तो एक काकू क्या होती है, काकू वक्रोक्ति, बात वही टेढ़े ढंग से कही जाएगी, यही चमत्कार है इस अलंकार का। और केवल ध्वनि में परिवर्तन होगा, शब्द वही रहेगा, ध्वनि में परिवर्तन होने के कारण वैसा अर्थ हो जाता है। तो ये हमने पढ़ी थी वक्रोक्ति। जैसे हम देख रहे थे वक्रोक्ति क्या है, कहने वाला किसी बात को अपने ढंग से कहता है, सुनने वाला अलग ढंग में उसको लेके चला जाता है। श्लेष और काकू इसके दो प्रकार हैं। फिर श्लेष के भी दो पार्ट हो जाते हैं, एक सभंग श्लेष है जिसमें पद का भंग होता है, और एक अभंग श्लेष है, और दूसरा इसका जो है वो है काकू वक्रोक्ति, जहाँ ध्वनि में परिवर्तन आता है। ये हमारा वक्रोक्ति अलंकार था। धन्यवाद।